ये video science class ten chapter twelve का पार्ट नाइन है और अभी तक हम लोगों ने रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ लिया है। अब हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर बढ़ने वाले हैं, factors on which the resistance of a conductor depends, कि वे कौन-कौन से फैक्टर हैं जिन पर किसी कंडक्टर का रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। कहने का यह मतलब है कि यदि कोई कंडक्टर वायर हम लोग ले रहे हैं तो उस कंडक्टर का रेजिस्टेंस वैरी कर सकता है, मतलब इसका कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है वह फिक्स नहीं है, वह वैरी कर सकता है। तो कैसे कैसे ये वैरी करेगा, तो आप देखेंगे कि जब आप इसका लेंथ को चेंज करेंगे तो ये वैरी कर सकता है। दूसरा, आप इसका थिकनेस को चेंज करेंगे तो भी ये वैरी कर सकता है। और तीसरा, इसका मटेरियल को चेंज करेंगे तो भी रेजिस्टेंस क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है। इसका मतलब कंडक्टर वायर के लेंथ को यदि हम लोग चेंज करें, कंडक्टर वायर के थिकनेस को चेंज करें, उसके मटेरियल को चेंज करें, तो इसके रेजिस्टेंस में परिवर्तन आ सकता है। तो आइए देखते हैं कि एक्टिविटी जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए और इसको कई बार एग्जाम में पूछा गया है और इस एक्टिविटी से संबंधित प्रश्न भी आपसे पूछे जाते हैं, तो आप इस एक्टिविटी को जरूर अच्छे प्रकार से कर लें। तो आप देख सकते हैं फिर से इसी प्रकार का अरेंजमेंट लगाया गया है। यहाँ देख सकते हैं दो छोर बनाया गया है और यहाँ पर वन टू थ्री और फोर चार चीज़ों को लगाया जाएगा। वो मैं बता रहा हूँ कि क्या चीज़ें आपको लगानी है। और ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर एक सेल लगाया गया है, एमीटर लगाया गया है, की लगाया गया है और ये देख सकते हैं वायर यहाँ पर लगाया गया है। यहाँ पर फिर से एमीटर से हम लोग जो करंट फ्लो हो रहा है उसी का उसका मेजरमेंट करेंगे। तो आप बोलेंगे कि यहाँ वन टू थ्री फोर ये क्या लगाया गया है, तो वन में आपको नाइक्रोम का वायर लगाया गया है, टू में इस नाइक्रोम वायर के लेंथ को क्या कर दिया गया है, डबल, मतलब उसका मोटाई को नहीं बदला गया, उसके थिकनेस को नहीं बढ़ा बदला गया है, उसके क्रॉस सेक्शन एरिया को नहीं बदला गया है, बल्कि क्या किया गया है, उसके लंबाई को दोगुना कर दिया गया है। तीसरा में आप देखेंगे कि इसके थिकनेस को बढ़ा दिया गया है। थिकनेस कहने का मतलब इसका क्रॉस सेक्शन का एरिया, इस प्रकार से यदि आपका एक वायर है तो ये है क्रॉस सेक्शन, तो इसका एरिया यहाँ पर क्या कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। और चौथा क्या है यहाँ पर, चौथा यहाँ अलग मटेरियल जैसे कि कॉपर वगैरह यूज किया गया है। यहाँ पर नाइक्रोम वायर है, ये सारा नाइक्रोम वायर से प्रयोग हो रहा है। और चौथे बार दूसरे प्रकार का वायर हम लोग यूज करें, दूसरे मटेरियल का, या तो कॉपर का हो सकता है, सिल्वर का हो सकता है, इस प्रकार से। तो प्रत्येक बार आपको ठीक वैसे ही करना है जैसे हम लोग पीछे प्रयोग किए हैं।
आपको क्या करना है, इन दो छोरों के बीच में सबसे पहला ये सिंपल नाइक्रोम वायर लगाना है, फिर एमीटर से रीडिंग लेना है, इसके बाद इसका लेंथ को डबल कर देना है, फिर एमीटर से रीडिंग लेना है, फिर इसके क्रॉस सेक्शन के एरिया को बढ़ा देना है, मतलब मोटा वायर यूज करना है, फिर इसका रीडिंग लेना है और चौथा में क्या करना है, आपको दूसरे मटेरियल का यूज करना है। यह एक खास बात मैंने बताया कि यहाँ पहले और दूसरे में जो हम लोगों ने वायर लिया उसका मोटाई क्या है, सेम है, मतलब उसका जो क्रॉस सेक्शन का एरिया है सेम है। मतलब आपको यहाँ डबल वायर करना है तो आपको बाहर से वायर ला के इसमें जोड़ना होगा, इसको खींच के आपको लंबा नहीं करना है। तो जब ये प्रयोग आप करेंगे तो आपको कुछ ऑब्जर्वेशन भी यहाँ देखना है। Does the current depend on the length of the conductor? तो क्या जो करंट है वह कंडक्टर के लेंथ पर भी डिपेंडेंट करता है? यही प्रश्न आपको एग्जाम में इस प्रकार से पूछा जाएगा इस एक्टिविटी के द्वारा। Does the current depend on the area of cross section of the wire use? क्या जो करंट है क्रॉस, जो वायर के क्रॉस सेक्शन के एरिया पर भी निर्भर करता है क्या? तो इसका तो उत्तर आपको पता ही है, हाँ बिल्कुल भी ऐसा होता है, लेकिन हम लोग अपने बुक में देखते हैं कि और क्या-क्या लिखा गया है इसके लिए। It is observed that the ammeter reading decreases to one half when the length of the wire is double. यदि लेंथ का, वायर का लेंथ हम लोगों ने क्या कर दिया, डबल कर दिया। वायर पहले था इस प्रकार से, उसका लेंथ को क्या कर दिया, डबल। पहले एल था और अभी क्या कर दिया, टू एल। लेकिन इसका थिकनेस को चेंज हम लोगों ने नहीं किया है। तो आप देखेंगे कि इससे पहले करंट होता था ए, तो अब करंट क्या फ्लो हो रहा है, ए बाय टू, मतलब करंट का मान क्या हो गया, आधा। इसका सीधा मतलब है कि यदि लेंथ बढ़ाएँगे, यदि कंडक्टर का लेंथ को बढ़ाया जाएगा तो उसका रेजिस्टेंस भी क्या होगा, बढ़ेगा, और रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो करंट क्या होगा, घटेगा। V is equal to I R मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया है। तो यदि I लिखेंगे तो आर भी बटा क्या हो गया, आर। V को आपको कांस्टेंट रखना है, यदि आर का मान बढ़ते जाएगा तो I का मान क्या होगा, घटते जाएगा। तो आप देख सकते हैं यदि लेंथ को डबल कर दिया जाए तो आर का मान क्या हो जाएगा, डबल, तो आई का मान क्या हो जाएगा, आधा। इस प्रकार से मैंने आपको समझाया है यहाँ पर। The ammeter reading is increases when the thicker wire of same material and the same length is used in the circuit. तो हम लोगों ने देखा था पहले लेंथ एल हम लोगों ने लिया था, अब हम लोग क्या करेंगे, इसके जो क्रॉस सेक्शन का एरिया है उसको हम लोग बढ़ा देंगे। वही मटेरियल यूज करना है, वही लेंथ रखना है, तो आप देखेंगे कि इसका रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम।
जो कि मैंने आपको पहले भी पढ़ा दिया है। और रेजिस्टेंस कम हो जाएगा तो इस, इसमें से जो करंट फ्लो हो रहा है वह क्या हो जाएगा, ज्यादा। आई का मान क्या हो जाएगा, ज्यादा। तो मैंने आपको शुरू में ही बताया है कि आखिर क्यों हम लोग एसी में या फिर जो हमारे घर में जो हैवी अप्लायंसेज है उसमें मोटा वायर क्यों यूज करते हैं, पतला वायर, थिन वायर क्यों यूज नहीं करते हैं। क्योंकि यदि आप मोटा वायर यूज करेंगे तो उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, कम, और करंट का मान क्या होगा, ज़्यादा, जिस कारण से करंट इसमें आसानी से फ्लो कर सकेगा और इसमें हीटिंग इफेक्ट नहीं होगा, आपका वायर जलेगा नहीं और साथ ही साथ आपका जो अप्लायंस है वो अच्छा से काम करेगा। जबकि पतला वायर में रेजिस्टेंस क्या होगा, ज़्यादा, और आई का मान क्या होगा, कम, जिसके कारण फ्लो ऑफ चार्ज सही प्रकार से नहीं हो पाएगा, करंट सही प्रकार से फ्लो नहीं करेगा, हो सकता है हीटिंग इफेक्ट हो और ये क्या हो जाए, जल जाए। तो अब आप समझ रहे हैं कि किन किन फैक्टर्स पर रेजिस्टेंस डिपेंड करता है, या फिर इस प्रकार से बोले कि किसी कंडक्टर वायर का रेजिस्टेंस किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो आगे हम लोग इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। यदि आपको यहाँ समझ में नहीं आया तो भी आगे पूरा अच्छा से समझ में आ जाएगा। A change in ammeter reading is observed when a wire of different material of the same length and the same area of cross section is used. ठीक इसी प्रकार यदि नाइक्रोम के जगह हम लोग कॉपर का यूज करते हैं या फिर सिल्वर का यूज करते हैं तो आप देखेंगे कि नाइक्रोम का रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, कॉपर का रेजिस्टेंस कम होता है, सिल्वर का रेजिस्टेंस कम होता है, जिस कारण से यहाँ पर करंट का मान क्या होगा, ज़्यादा होगा, यहाँ भी करंट का मान क्या होगा, ज़्यादा होगा, और नाइक्रोम में करंट का मान क्या था, कम था। इसका मतलब है कि जो मटेरियल हम लोग यूज करते हैं कंडक्टर के लिए, कंडक्टर को बनाने के लिए, तो रेजिस्टेंस उस पर भी निर्भर करता है। और रेजिस्टेंस पे कौन निर्भर करता है, करंट। रेजिस्टेंस बढ़ेगा या घटेगा उसी के हिसाब से करंट क्या होता है, बढ़ता है और घटता है। तो अब जो बातें आपको बताई जा रही है उसको आपको याद रखना है, इसी से अलग-अलग प्रकार से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो सबसे पहला हो गया कि एक, अ, कंडक्टर वायर है या फिर बोले कि एक कंडक्टर है, उसका रेजिस्टेंस किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, ये पहला प्रश्न हो गया आपका। तो सबसे पहला है इसके लेंथ पे एल, इसका क्रॉस सेक्शन का एरिया जिसको हम लोग यहाँ पर मान लीजिए ए से यहाँ डिनोट कर रहा है तो मैं ए दिखा रहा हूँ। तीसरा, on the nature of its material, किस प्रकार का यहाँ पर मटेरियल बना हुआ है। That resistance of a uniform metallic conductor is directly proportion to its length and inversely proportion to the area of cross section. तो आप देखेंगे ये जो रेजिस्टेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है इसके लेंथ का। अब यहाँ से आप समझे, और यदि प्रश्न आएगा तो आप एग्जाम में कर सकते हैं।
जो किसी कंडक्टर का रेजिस्टेंस है वह उसके लेंथ का क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है। तो यदि लेंथ को दोगुना कर दिया जाए तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा। ध्यान आपको इस प्रकार से देना है कि यह जो वायर है, इतना ही वायर आपको ला के जोड़ना है कहीं से, तो इसका लेंथ दोगुना हो जाएगा। और वायर जोड़ देंगे तो हो सकता है लेंथ तीन गुना हो जाएगा। इसको खींच के आपको लंबा नहीं करना है। यदि आप इसको खींच के दो गुना करते हैं, खींच के तीन गुना करते हैं, तो वह अलग प्रकार का प्रश्न होगा जो कि हम लोग आगे बनाएँगे। तो दोगुना आपको लेंथ करना है तो आपको ध्यान रखना है कि इसका क्रॉस सेक्शन का एरिया ना कम हो ना ही ज़्यादा हो, मतलब इसका जो मोटाई है, ये जो मोटाई है ना घटना चाहिए ना ही बढ़ना चाहिए। तो यदि आप इसको खींच के लंबा कर देंगे तब तो इसका मोटाई घट जाएगा। इसीलिए आपको क्या करना पड़ेगा, बाहर से और मटेरियल लाना है और फिर इसको इसमें जोड़ना है ताकि इसका मोटाई ना घटे ना ही बढ़े। तब यह रूल यहाँ पर काम कर रहा है, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शन एल। यदि लंबाई दोगुना करेंगे तो रेजिस्टेंस का मान दोगुना होगा, लंबाई तीन गुना करेंगे तो रेजिस्टेंस का मान तीन गुना होगा, लंबाई दस गुना करेंगे तो रेजिस्टेंस का मान क्या हो जाएगा, दस गुना हो जाएगा। लेकिन लंबाई आधा करेंगे तो रेजिस्टेंस का मान क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो ये सब चीज़ भी आपको याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट प्रश्न पूछेगा कि बताइए यदि लंबाई को दोगुना कर दिया जाए बिना इसका मोटाई को चेंज किए हुए, थिकनेस को चेंज किए हुए, बिना थिकनेस को चेंज किए हुए, तो रेजिस्टेंस पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आंसर क्या हो गया, सीधा सीधा दोगुना है तो दोगुना हो जाएगा, तीन गुना है तो तीन गुना हो जाएगा। अब आगे देखते हैं, तो हम लोगों ने पढ़ लिया आर डायरेक्टली प्रोपोर्शन क्या होता है एल, और आर इन्वर्सली प्रोपोर्शन क्या होता है वन बाय, इन्वर्सली प्रोपोर्शन इस प्रकार से बोलते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। कहने का मतलब है कि यदि मोटाई बढ़ेगा तो आर घटेगा, और मोटाई घटेगा तो आर बढ़ेगा, मोटाई बढ़ेगा तो आर घटेगा। तो यहाँ से भी डायरेक्ट वैसे ही प्रश्न होगा कि यदि एरिया को डबल कर दिया जाए तो आर क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। इस प्रकार से एरिया को आप डबल कर रहे हैं तो आर का मान क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जैसे जैसे थिकनेस बढ़ते जाएगा आर का मान घटते जाएगा। ये तो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। तो इस प्रकार से आपने देखा आर डायरेक्टली प्रोपोर्शन क्या हो गया एल, और आर इनवर्सली प्रोपोर्शन क्या हो गया बाय ए, और जब इसको आप मिलाएँगे तो हो जाएगा आर एल बाय ए। और यहाँ पर हम लोग आर इस प्रोपोर्शनल साइन को हटाने के लिए हम लोग एक कांस्टेंट का प्रयोग करते हैं, तो इस प्रकार से हो गया आर एल बाय ए। और यहाँ पर जो हम लोगों ने कांस्टेंट लगा इसे हम लोग बोलते हैं rho, where rho is a constant of proportionality and is called the electrical resistivity of the material of the conductor. और इस रो को हम लोग क्या बोलते हैं, रेजिस्टिविटी।
तो इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल में पढ़ेंगे। तो आपको यहाँ तक ये पूरा याद कर लेना है, resistivity of the material of conductor. तो आपको ड्राइव करने के लिए भी देगा, तो आप इस प्रकार से इसको ड्राइव कर सकते हैं। तो इसके बाद और बहुत सारे टॉपिक है जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। मैं छोटा वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।